हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का study with gyan prakash में। दोस्तों, उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती और प्रोन्नति बोर्ड के द्वारा बहुप्रतीक्षित यूपीएसआई यानी कि उप निरीक्षक नागरिक पुलिस और साथ ही साथ प्लाटून कमांडर पीएसी और अग्निशमन द्वितीय अधिकारी के पदों के लिए NOTIFICATION जारी कर दिया गया है। तो ये NOTIFICATION हम लोग विस्तार में देखेंगे ताकि आपको ये पता चल सके कि SYLLABUS क्या होगा, चयन प्रक्रिया क्या होगी, इसमें जो फिजिकल स्टैंडर्ड मांगा जाता है, शारीरिक मानक वो कितना होना चाहिए, आपकी लंबाई कितनी होनी चाहिए और जो फिजिकल टेस्ट होता है, साथ ही साथ पूरा जो सिलेक्शन प्रोसेस है कंप्लीट हम आपको बताने वाले हैं। डेट ऑफ बर्थ और एलिजिबिलिटी के बारे में भी करेंगे चर्चा। तो थोड़ा सा वीडियो है लेकिन इसको देख लेंगे आप तो हर बात बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर हो जाएगी। तो NOTIFICATION आपके सामने है और कुल पदों की संख्या रखी गई है 9534। तो इसमें जो यूपीएसआई के पद हैं उसके बारे में देख लेते हैं। उप निरीक्षक नागरिक पुलिस के लिए जो पद हैं वो जनरल के लिए 3613 पद हैं, ईडब्ल्यूएस के लिए 902 पद, ओबीसी के लिए 2437, अनुसूचित जाति के लिए 1895 और अनुसूचित जनजाति के लिए 180 पद हैं। तो कुल पद यहाँ पर हो रहे हैं 9027। ठीक है, इसमें भी हॉरिजॉन्टल आरक्षण यानी जो आप देखते हैं हॉरिजॉन्टल रिजर्वेशन, उसके अंतर्गत स्वतंत्रता संग्राम सेनानी, भूतपूर्व सैनिक और महिलाओं को आरक्षण दिया गया है। तो यहाँ पर जो स्वतंत्रता संग्राम सेनानी के आश्रित होंगे उनको 2%, भूतपूर्व सैनिकों को 5% और महिलाओं को 20% का आरक्षण दिया गया है। पदों की संख्या आप यहाँ पर देख सकते हैं। आगे बढ़ते हैं और आपको बता दें कि प्लाटून कमांडर के लिए कुल पदों की संख्या 484 रखी गई है। इसमें जनरल सीटें हैं 194, ईडब्ल्यूएस 48, अन्य पिछड़ा वर्ग 131, अनुसूचित जाति 101 और अनुसूचित जनजाति 10 सीटें हैं। कुल 484 सीटें हैं। और ये है इसका हॉरिजॉन्टल रिजर्वेशन। स्वतंत्रता संग्राम सेनानी के लिए 2% और भूतपूर्व सैनिक के लिए 5%, यानी कि स्वतंत्रता संग्राम सेनानी को 10 सीट इसमें और भूतपूर्व सैनिक को यहाँ पर 24 सीट दी जा रही है। अग्निशमन द्वितीय अधिकारी के लिए कुल 23 पद हैं, आप यहाँ पर देख सकते हैं और रिजर्वेशन के अनुसार आप सीटों को यहाँ पर देख सकते हैं। आगे बढ़ते हैं, चलते हैं। आपको ये बता दें कि यहाँ पर ये बताया गया है कि जो आवेदन है वो 1 अप्रैल से स्टार्ट होगा और आवेदन शुल्क जमा करने की जो लास्ट डेट होगी वो 30 अप्रैल रखी गई है रात्रि 12 बजे तक, और आवेदन शुल्क जो होगा वो 400 रुपये रखा गया है। अर्हता में जैसा कि आप देख रहे हैं कि भारत का नागरिक हो या फिर तिब्बती शरणार्थी हो जो भारत में अस्थायी निवास के अभिप्राय से 1 जनवरी 1962 के पहले भारत आ गया हो, तो ये कंडीशंस हैं, इसको आप देख लीजिएगा। इसके बाद शैक्षिक अर्हता देखते हैं। उप निरीक्षक नागरिक पुलिस और प्लाटून कमांडर पीएसी पद के लिए भारत में विधि द्वारा स्थापित किसी विश्वविद्यालय से ग्रेजुएट होना चाहिए आपको, या फिर इसके समकक्ष कोई अर्हता होनी चाहिए। अग्निशमन द्वितीय अधिकारी के लिए विश्वविद्यालय या किसी भी यूनिवर्सिटी से आपका विज्ञान में स्नातक होना चाहिए या इसके समकक्ष कोई अर्हता होनी चाहिए।
और यहाँ पर जो अपेयर्ड हैं, सम्मिलित हो रहे हैं या अपेयरिंग अभ्यर्थी मान्य नहीं होंगे, ये बात आप लोग ध्यान रखिएगा। अधिमानी अर्हता का कोई अंक नहीं है, लेकिन अगर दो अभ्यर्थियों के अंक बराबर आते हैं और उसमें से एक अभ्यर्थी के पास डोएक का निलिट या फिर प्रादेशिक सेना में न्यूनतम 2 वर्ष की अवधि या फिर राष्ट्रीय कैडेट कोर NCC का B certificate होगा तो उनको प्रेफरेंस मिलेगी। आयु की गणना होगी 1 जुलाई 2021 से। 1 जुलाई 2021 को आपकी मिनिमम एज 21 वर्ष होनी चाहिए और मैक्सिमम 28 वर्ष। तो मतलब ये कि 1 जुलाई 1993 से पहले और 1 जुलाई 2000 के पश्चात न हुआ हो। आरक्षण में यहाँ पर जो दिया गया है उसमें लगभग लगभग 5 वर्ष की छूट है, उसको मैं आपको बता रहा हूँ आगे। और सारी स्वच्छता ये तो आप समझ ही रहे होंगे, ठीक है। भर्ती की प्रक्रिया में यह चयन उत्तर प्रदेश उप निरीक्षक और निरीक्षक नागरिक पुलिस सेवा यथा संशोधित नियमावली 2015 सप्तम संशोधन 2020 के अंतर्गत किया जाएगा। तो इसमें क्या होगा कि 400 अंकों की एक परीक्षा होगी और ये जो परीक्षा होगी वो वस्तुनिष्ठ प्रकार की होगी। इसमें सभी प्रश्न क्या होंगे, ऑब्जेक्टिव होंगे। परीक्षा इस बार ऑनलाइन होने वाली है। इसमें हिंदी के 100 अंक होंगे, हिंदी बहुत ही महत्वपूर्ण है। मूल विधि, संविधान और सामान्य ज्ञान से, सामान्य ज्ञान के अंतर्गत आपसे स्ट्रेटेजी के और करंट अफेयर के क्वेश्चन पूछे जाएंगे, तो इससे 100 प्रश्न आपको हल करने होंगे। संख्यात्मक और मानसिक योग्यता परीक्षा के अंतर्गत 100 अंक और मानसिक अभिरुचि और बुद्धिलब्धि तार्किक परीक्षा के लिए 100 अंक, कुल मिला के 400 अंकों की ये परीक्षा होने वाली है। और इसमें आपको 2 घंटे का समय मिलेगा, 120 मिनट। और ऑनलाइन लिखित परीक्षा होगी, ये एक ही तिथि में हो सकती है, एक से अधिक पालियों में या एक से अधिक तिथियों में विभिन्न पालियों में आयोजित करवाई जाएगी। और अलग अलग जो रहेंगी पालियां उसके जो अंक होंगे उनका नॉर्मलाइजेशन किया जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पर एक बात ध्यान रखना कि कम से कम जैसे कि आप यहाँ पर हिंदी देख रहे हो तो ऑल ओवर कम से कम अगर आप कुल मिला के 50% अंक हासिल नहीं करते हो, मतलब कम से कम 200 अंक अगर आपके नहीं आते हैं तब भी आप मेरिट लिस्ट में नहीं आओगे। और मिनिमम कोई भी एक टॉपिक होगा इसमें से, उसमें कम से कम आपको 35% अंक तो ले ही आने हैं। तो ये बात आपको ध्यान में रखनी है। और बाकी की जो चीज़ें हैं तो ऊंचाई के बारे में बात कर लेते हैं। तो सामान्य और अन्य पिछड़े वर्गों और अनुसूचित जातियों के जो अभ्यर्थी होंगे उनके लिए जो मिनिमम ऊंचाई है वो 168 सेंटीमीटर है। अनुसूचित जनजाति के अभ्यर्थियों के लिए न्यूनतम ऊंचाई 160 सेंटीमीटर रखी गई है। और यहाँ पर और भी आप देख लीजिएगा कि सामान्य और अन्य पिछड़ी जातियों और अनुसूचित जातियों के संबंधित जो अभ्यर्थी होंगे उनका न्यूनतम सीने का माप 79 सेंटीमीटर होना चाहिए बिना फुलाए, और फुलाने पर 84 कम से कम आना चाहिए। अनुसूचित जनजाति के लिए 77 सेंटीमीटर और फुलाने पर 82 सेंटीमीटर से कम नहीं होना चाहिए। न्यूनतम 5 सेंटीमीटर सीने का फुलाव अनिवार्य है, ये टिप्पणी यहाँ पर की गई है।
महिलाओं की जो ऊंचाई होगी वो जनरल, ओबीसी और एससी के लिए 152 सेंटीमीटर है और एसटी के लिए होगी 147 सेंटीमीटर। महिलाओं का जो वेट है वो 40 किलोग्राम से कम नहीं होना चाहिए। आप NOTIFICATION ध्यान से देखिएगा, उसके बाद ही आवेदन करिएगा। मैं आपको यहाँ पर बहुत ही संक्षेप में हर बात बता रहा हूँ। आप ऑफिशियल वेबसाइट uppbpb.gov.in पर जाकर सारी चीज़ों को ध्यान से पढ़ सकते हैं और इस NOTIFICATION को भी देख सकते हैं, या फिर हमारी वेबसाइट studywithgyanprakash.com पर भी आप आ सकते हैं। फिलहाल चयन और अंतिम श्रेष्ठता सूची कैसे बनेगी तो इसके बारे में यहाँ हर बात बताई गई है, तो इसको आप ठीक से समझिए कि सबसे पहले तो आपका रिटन एग्जाम होगा, उसके बाद जो आपका शारीरिक मानक है वो और उसको आपका देखा जाएगा, फिर एक फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट होगी, फिर उसके बाद जो है आपका अंतिम रूप से चयनित किया जाएगा। इसमें चिकित्सा परीक्षा भी होगी, आरक्षण और आयु सीमा में छूट भी शामिल है। तो आप देख रहे हैं कि अनुसूचित जाति के लिए 5 वर्ष, अनुसूचित जनजाति के लिए 5 वर्ष, ओबीसी के लिए 5 वर्ष और आर्थिक रूप से जो पिछड़े हैं उनके लिए यहाँ पर आप देखेंगे तो प्रतिशत में जो मतलब दिया गया है लंबवत आरक्षण, तो उनको जो है 10% का आरक्षण दिया गया है, लेकिन उम्र सीमा में छूट नहीं दी गई है। तो ये आपको यहाँ पर देखना है। और इसके अलावा कुछ और भी चीज़ें हैं जो कि आपको देखकर ही आवेदन करना चाहिए। तो क्रमशः आगे बढ़ते हैं और धीरे धीरे आगे उन बिंदुओं पर चलेंगे जो बिंदु आपके लिए महत्वपूर्ण है, तो उसको भी हम लोग डिस्कस करते हुए आगे बढ़ेंगे। और आवेदन करते समय आपके पास सारे डॉक्यूमेंट्स होने चाहिए, ये बात आप ध्यान रखिएगा, ठीक है। और आवेदन की जो प्रक्रिया है वो ऑनलाइन होगी और ये वेबसाइट होगी uppbpb.gov.in, इस पर जाकर आपको आवेदन करना है, ठीक है। फिर हम चलेंगे और देखेंगे कि किस प्रकार से आपको जो है आवेदन करना है। उसके बाद ये आपके सामने SYLLABUS है, आप इसको देख सकते हैं, पूरा SYLLABUS दिया गया है। तो ये पूरा SYLLABUS आप हमारी वेबसाइट पर जाकर भी पढ़ सकते हैं या फिर हमारे टेलीग्राम चैनल पर जाकर डाउनलोड कर सकते हैं। तो पूरा SYLLABUS आपके सामने है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं और यहाँ पर जो नीचे दिया गया है ये क्या है, ये प्रारूप दिया गया है अलग अलग कैटेगरीज के लिए। तो ये प्रारूप जो भी आपसे संबंधित हो उस प्रारूप पर आपको जो है एक सर्टिफिकेट बनाकर अपने पास रखना होगा, जो कि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन समय आपके काम आएगा। तो ये था एक संक्षेप में एक नज़र मैंने आपको दिखा दिया कि पूरा NOTIFICATION क्या है और उसमें मुख्य मुख्य बातें क्या हैं। पूरा NOTIFICATION आप हमारे टेलीग्राम चैनल पर भी पा जाएंगे। अगर आपने हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन किया है तो वहाँ पर जाइए और आपको जो है ये NOTIFICATION आराम से मिल जाएगा। सिंपली आप study with gyan prakash लिखकर सर्च करेंगे तो हमारा चैनल आपको दिख जाएगा, उसको ज्वाइन करिए और ये NOTIFICATION आपको वहीं पर मिल जाएगा। तो सफलता की अग्रिम शुभकामनाएं और लगातार लगे रहिए। निश्चित रूप से जैसा कि मैंने कहा है कि वर्ष 2021 ये आपके लिए उम्मीदों भरा एक वर्ष है और हमें दिसंबर के खत्म होने से पहले पहले अपने सपनों को सच करना है। एक सीट हमें पक्की करनी है अपने जॉब के लिए।
और आपको याद दिला दें कि हम स्टैटिक जीके और करंट अफेयर रिवीजन और current affair daily current affair की जो क्लास है वो अर्ली मॉर्निंग 5 बजे लगाते हैं। तो ये क्लास आपके लिए बहुत ही गेम चेंजर साबित हो रही है। इसमें आप लोग भी आया करें अगर आप अभी तक नहीं आ रहे हैं तो। Thank you so much, have a great day. जय हिंद।